पिक्चर चालू करो बे।
प्रोफेसर संगीत रागी, ये आरक्षण का घमासान हिंदू मुसलमान में क्यों तब्दील हो जाता है? जानबूझकर कर रहे हैं आप।
आ, संदीप आ, संदीप मैं तो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको आ, सबसे पहले जो आपने गलत बोला है मैं उसको करेक्ट कर दूं।
हम्म।
मोहन भागवत जी ने कभी भी आरक्षण को खत्म करने की बात नहीं की है। ये मैं आपके पूरे चैनल और आपके पूरे दर्शकों के सामने मैं आपको चैलेंज देता हूं, आप इसे साबित कर दीजिए, नहीं तो इसको विड्रॉ कीजिए।
2015 में मैंने कहा था जो संकेत दिए और वो बैकफायर किया था। ना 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 ना, कोई गलत क्या है इसमें?
बिल्कुल गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है। समीक्षा की बात की गई थी, नहीं गलत गलत बात आप मत बोलिए।
समीक्षा करनी चाहिए, समीक्षा करने के संकेत को माना गया, राजनीतिक संकेत था कि अब इसे खत्म करना चाहिए।
समीक्षा की बात की गई थी। What do you mean by समीक्षा? समीक्षा का मतलब क्या होता है?
हाँ, ये कहा था ना, ये मान लिया ना आपने, ये मान लिया ना।
अरे भाई क्या कैसी बातें कर रहे हैं आप? आप पढ़े लिखे आदमी हैं, आप पढ़े लिखे हैं, आप तो लालू की तरह व्यवहार कर रहे हैं, आप तो लालू यादव की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं।
हाँ,
समीक्षा का मतलब खत्म करने की बात नहीं होती है।
अच्छा,
अच्छा।
तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
उसमें साथ साथ जोड़ा भी था कि बहुत सारे समाज के ऐसे लोग हैं जिनको नहीं मिला है फायदा, बहुत सारे ऐसे हैं जो वंचित रहे हैं। तो इसलिए पहली बात तो मैं करेक्ट कर देना चाहता हूं, मैं उस दिन झंडे वाला में मौजूद था।
उनकी जातिगत जनगणना में आपको परेशानी हो जाती है फिर। एक मिनट, एक मिनट, तो फिर इनकी जातिगत जनगणना हो, जो पिछड़े हैं पता लगे कि किसको मिल रहा है और किसको कुछ भी नहीं मिल पा रहा है।
देखिए,
923 जातियां हैं पिछड़े वर्ग की, ना एक दाखिला ना एक नौकरी। 988 ऐसी जातियां हैं, शून्य दशमलव दो छह फीसदी नौकरी और दाखिला। तब जातिगत जनगणना में दिक्कत क्यों होती है?
आप आठ मिनट उनको बोलने दिया है और आपने मुझे दस सेकंड भी आप बोलने की मुझे इजाजत नहीं दे रहे हैं, ये बिल्कुल ठीक नहीं है।
हम्म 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 हम्म
आप मुझे मुझे अपने बात कह लेने दीजिए, उसके बाद जो आपको सवाल करना है आप करते रहिएगा।
इस सवाल का जवाब जरूर देना।
इस देश का विभाजन हिंदू और मुसलमान के नाम बिल्कुल जरूर दूंगा। इस देश का विभाजन हिंदू और मुसलमान के आधार पर ही हुआ था।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा।
हिंदुओं को, मुसलमानों को 23 प्रतिशत उस समय आबादी थी और 35 प्रतिशत जमीन पाकिस्तान के नाम पर मिली थी। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का डिबेट हम सबों को पढ़ लेना चाहिए।
हम्म, पढ़ा हुआ है।
जो कोई भी आरक्षण या प्रतिनिधित्व का मामला जब आया था तो सुन सुन लीजिए, सरदार पटेल ने यही बात कही थी, you cannot ride two horses.
हम्म
ठीक है, आपको आपने अभी इस देश का विभाजन किया है, आप दो घोड़े की सवारी नहीं कर सकते कर सकते हैं। यदि आपको पसंद नहीं तो आप पाकिस्तान जा सकते हैं। ये कोई ऐसा ही वाकया था जैसे अठारह सौ इकहत्तर में अमेरिका ने यूरोपियंस के लिए कहा था कि भाई तुमको नहीं पसंद है तो Pacific is open to you.
सरदार पटेल की selective सेलेक्टिव मेमोरीज ही दर्शकों के सामने पेश कर रहे हैं।
रही बात इसकी बात, मंडल।
क्या क्या चिट्ठी लिखी थी, सरसंघ चालक को पाबंदी भी लगाई थी।
अरे बहन चोद बवाल।
जुम करो जुम करो जुम करो।
क्या हम उस पर डिबेट कर रहे हैं या हम आरक्षण पर डिबेट कर रहे हैं?
नहीं, मैं मैं सिर्फ़ याद दिलाना चाह रहा था, पूरी तस्वीर पूरी कर रहा था।
सरदार पटेल की आप बिल्कुल आपसे नहीं नहीं मैं सरदार पटेल पर मैं क्या उस मुद्दे पर हम डिबेट कर रहे हैं या आरक्षण के मुद्दे पर और प्रतिनिधित्व के मुद्दे पर हम डिबेट कर रहे हैं?
हम्म
हम इस मुद्दे इस संदर्भ में हमने सरदार पटेल को कोट किया था, हम किसी अन्य संदर्भ में हैं।
ठीक है तो जातिगत जनगणना पर इतनी दिक्कत क्यों थी?
रही बात दूसरी बात, मंडल कमीशन के अंदर मन
जातिगत जनगणना पर आपको और आरएसएस को दिक्कत क्यों थी? मेरा सवाल था वो रह गया, उसका जवाब दे दीजिए।
देखिए, राष्ट्र राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने न तो जातीय जनगणना के खिलाफ बात की है और न भारतीय जनता पार्टी ने इसके बाद बात की थी। मैं बेशक व्यक्तिगत तौर पर मैं मैं जरूर कोर्ट में केस फाइल किया था, क्योंकि मैं जानता हूं ये जितने भी परिवारवादी पार्टियां हैं, सुन लीजिए, सुन लीजिए पहले बहुत ध्यान से सुनिए।
हम्म किया था ना?
मैंने कहा ना कि आठ मिनट एक प्रवक्ता, एक रीजनल पार्टी के प्रवक्ता को आप बोलने के लिए देते हैं और बाकी लोगों को आप बोलने ही नहीं देते हैं।
राष्ट्रीय पार्टी के प्रवक्ता बन जाइए, आज के 16 मिनट दूँगा।
सुन लीजिए बड़ा धैर्य से, एक एक लालू के ब-,
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
लालू के लालू प्रसाद के एक वंश को बढ़ाने के लिए जितने भी ये परिवारवादी केंद्रित पार्टियां हैं, वो राजनीति में कम से कम ये तो कम से कम कहे ना कि भाई मुस्लिम आरक्षण के बारे में आप बात करते हैं, क्या ये संविधान सभा में था क्या?
हम्म हम्म
मंडल कमीशन के फैसले के आधार पर जितनी जातियों को आरक्षण मिला था मुसलमानों के, वो उनको मिल रहा था।
हम्म।
लेकिन कांग्रेस का दुष्कर्म यह है और बाकी इन पार्टियों का दुष्कर्म यह है, ममता बनर्जी, क्या बांग्लादेशी मुसलमान आकर के बस जाएं, उनको आरक्षण मिलना चाहिए इस देश में? क्या रोहिंग्या आकर के बस जाएं, उनको आरक्षण मिलना चाहिए? लेकिन ममता बनर्जी जो इन बांग्लादेशियों के खिलाफ थी, वो वही ममता बनर्जी जाकर के दो, दो, जो, जो जाकर के संसद के अंदर बांग्लादेशियों को बाहर करने की बात करती थी।
तो बिहार में ये जो तेईस तेईस मुस्लिम जातियाँ केंद्र की सूची में हैं बतौर पिछड़ा वर्ग, गुजरात की 22 मुस्लिम जातियाँ बतौर पिछड़ा वर्ग सेंट्रल ओबीसी लिस्ट में हैं और 26 जातियाँ मध्य प्रदेश की, ये कैसे हैं?
ये मंडल कमीशन से आया है, मैं फिर आपको ये जानकारी दे दूँ। और कांग्रेस के जमाने में जो ओबीसी कैटेगरी, जो केंद्रीय जो ओबीसी कमीशन था उसने रिकमेंडेशन किया है, जो राज्य कमीशन था उसके रिकमेंडेशन के आधार पर यह हुआ है। तो ये भारतीय जनता पार्टी के ऊपर मत थोपिए, ये कांग्रेस का दुष्कर्म है कि मुसलमानों के बार बार एक बात बड़ा करते हैं, मुस्लिम मुस्लिम हिंदू हिंदू।
अच्छा, बिहार में, अब बिहार का भी थोड़ा आंकड़ा बता दूँ। अभी अभी बिहार का मैंने सेंट्रल
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
लिस्ट बताई जरा बिहार, नहीं नहीं भाई सुन रहा हूँ, मेरी भी तो सुननी पड़ेगी।
अरे भाई पहले मेरी बात तो सुन लो यार, पहले मुझे बोल तो लेने दो, मेरे हर सवाल पर एक सवाल पूछते रहे हो,
डफाली, दुनिया, धोबी, नट, पमरिया, बटियारा, भाट, मेहतर, लाल बेगिया, हलालखोर, बंगी, मिरियासिन, मदारी, मोर शिकार, साई, फकीर, दीवान, मदार, मोमिन, चूड़ीहार, राइन, कुंजरा, ये सब हैं राज्य लिस्ट में।
मेरे तो एक सुन लो ना पहले मुझे।
आपकी सरकार थी वहां पर ज्यादातर समय।
मुझे लगता है कि तुम गलत रिसर्च, मुझे मुझे लगता है कि तुम पुअर रिसर्चर थे इसीलिए पत्रकारिता में आए, नहीं तो वहीं पर दिल्ली यूनिवर्सिटी में रहते।
ऐसा है,
अभी बताता है भाई, अभी बताता है। अभी तूने <laughs> में उंगली किया ना, अभी बताता है।
आगे ये लाइटर नोट पे बोल रहा हूं, आगे बोलने दो मुझे, सुन लो,
ऐसा है संगीत रागी, संगीत रागी, ऐसे घटिया बयान दोगे और जिस तरह के घटिया तुम राजनीतिक विश्लेषक हो और जिस तरह के तुम प्रोफेसर हो, उसकी कलई खोल दूंगा मैं यहां पर।
लाइटर नोट पे बोल रहा हूं मुझे
गजब बेइज्जती है।
बदतमीजी मेरे साथ कभी करने की कोशिश मत करना, कभी कोशिश मत करना बदतमीजी करने की, कभी बदतमीजी मत करना।
सुनो। एक बात मैं बताऊं, बदतमीजी मत मेरे साथ में करो, एजेंडा लेकर के मत बैठा करो, एजेंडा लेकर के मत बैठा करो, समझे?
एजेंडा नहीं चलाता हूं यहां पर, और तुम्हारे जैसे, तुम्हारे जैसे टिटपुंजियों की यहां बातें सुनने के लिए नहीं बैठा हूं, तुम्हारे जैसे टिटपुंजियों की बातें सुनने के लिए नहीं बैठा हूं।
एजेंडा लेकर के बैठते हो तुम, रोज एजेंडा लेकर के बैठते हो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। ये तुम्हारे तुम्हारी पत्रकारिता के हम भी कलई खोल दे रहे हैं। तुम, अरे तुम्हारी बातें सुनने के लिए मैं बैठा हूं क्या?
हां, तुमने समझ क्या रखा है?
तुम्हारी बातें मैं सुनने के लिए मैं बैठा हूं क्या?
तू तड़ाक कर रहे हो, ये समझ रहे हो कि दूसरे के मुंह में ताला लगा हुआ है या दही जमी हुई है, ऐसी बात करते हो।
मैं तुम्हारी बातें सुनने के लिए बैठा हूं क्या? है? तुम क्या समझ रखे हो अपने आप को? तुम क्या समझ रखे हो अपने आप को?
अकल क्या आपने क्या समझ रखा है अपने आप को?
तुम क्या समझ रहे हो? तुम घटिया पत्रकारिता करते रहो, मैं तुमसे सुनता रहूं क्या?
हाँ, तू तड़ाक, ये अरे भाई आरएसएस के विचारक कहते हो अपने आप को, थोड़ी सभ्यता बनाए रखो।
मैं तुमको तुम्हारी सुनते रहूं क्या? तुम हर मुद्दे पर मुझे टोक रहे हो, बदतमीजी है। तू तो आज तुमने शुरू किया है, तुम तो आज तुमने शुरू किया है।
1925 में बना था आरएसएस, ऐसे विचारक आरएसएस के यहां आरएसएस को भी सोचना चाहिए
बात तो सही है।
कि किस तरह के लोगों को विचारक बनने की आजादी यहां पर दे रखी है।
अरे मुझे तुमसे सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, मुझे तुमसे मुझे तुमसे सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, मुझे तुमसे सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, मुझे तुमसे सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, मुझे अपनी बात करने दो।
हाँ, सर्टिफिकेट दे भी नहीं रहा कोई। सर्टिफिकेट देना आईएसआई मार्का करने का काम शुरू किया, अच्छा लगा, अच्छा लगा।
करवा ली बेइज्जती।
बदतमीजी का जवाब बदतमीजी भी होती है।
अरे सर्टिफिकेट तो तुम दे रहे हो, तुम देते रहते हो सर्टिफिकेट हर समय, अपना एजेंडा मत चलाया करो।
हाँ हाँ, सर्टिफिकेट, सवालों के जवाब नहीं मिल रहे, बिलबिलाने लगे।
आठ मिनट एक आदमी को बोलने देते हो, दूसरा आदमी जैसे नहीं बोल।
सवालों के जवाब नहीं मिले तो बिलबिलाने लगे।
अरे तुम्हारे सारे सवालों का मैं जवाब दे दूंगा।
हाँ, गला भी रुंधिया गया, क्या हो गया, परेशान हो गए?
तुम्हें सुनने का धैर्य है क्या?
पानी पी लो, उसके बाद वक्त दे दूंगा।
नहीं, तुमको सुनने का है धैर्य, तुमको सुनने का है धैर्य क्या?
मुझे पूरा धैर्य है, बदतमीजी नहीं सहन करूंगा।
तुमको तुमको सुनने का है धैर्य?
मुगालता मत पालना कि बदतमीजी करके निकल जाओगे।
नहीं, तुम्हें तुम्हारी बदतमीजी हम भी नहीं बर्दाश्त करेंगे, तुम्हारी बदतमीजी हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, तुम्हारी बदतमीजी हम भी बर्दाश्त नहीं करेंगे, ये नहीं चलेगा, बिल्कुल बदतमीजी है।
हाँ, कोई बदतमीजी नहीं की, सीधे सवाल पूछता हूं, नाम भी सीधा सवाल है, ताल ठोक कर पूछता हूं, सीधा सवाल ताल ठोक कर पूछता हूं।
यदि तुम नहीं सवाल सवाल का सवाल का उत्तर नहीं सुनना चाहते हो तो चुप रहो।
दीजिए उत्तर, दीजिए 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 दीजिए, गला बैठ जाएगा वरना।
कम से कम धैर्य जितना होना चाहिए कि दूसरों की बातें भी सुने। ये बदतमीजी नहीं चलेगी कि तुम्हारे एक तरफा हम एजेंडा सुनते रहे यहां पर बैठे,
दीजिए एजेंडा। संगीत तुम नहीं तय करोगे, तुम नहीं तय करोगे।
तुम्हारा हम एजेंडा सुनने के लिए नहीं बैठे हुए हैं यहाँ पे।
तुम्हारा मीठा मीठा गप गप।
तुम नहीं तय करोगे कि तुम नहीं तय करोगे कि मैं बोलूं क्या बोलूं क्या नहीं बोलूं, तुम नहीं तय करोगे कि मैं क्या बोलूं नहीं तय करूं।
हाँ, सवाल का जवाब दो, याद हो तो सवाल या याद दिलाऊं, याद दिलाऊं क्या सवाल पूछा था?
मैंने तुम्हारे सारे सवाल, मैंने तुम्हारे सारे सवाल का जवाब देने के लिए बैठा हूं।
ये जिस बात पर अब दोबारा से नाम दोबारा देखिए, बदतमीजी करोगे ना फिर दोबारा शुरू हो जाऊंगा मैं, पीछा नहीं छोड़ता हूं संगीत।
धैर्य इतना नहीं है कि सुन सको, सुन नहीं सकते हो तुम। देखो मैं भी नहीं छोड़ूंगा फिर पीछा तुम्हारा, ये ध्यान रख लेना, मैं पीछे नहीं छोड़ूंगा तुम्हारा भी।
हाँ, दोबारा से नाम बता रहा हूं, डफाली, दुनिया, धोबी, नट, पमरिया, भटियारा, भाट, मेहतर, लालबेगिया, अगर ये बिहार की सूची में ना हो तो संगीत तुम्हारी जूती मेरा सर।
मुझे, मुझे सुनने पर चुपचाप रहो पहले और मेरी बातें सुनने दो।
इसी पे सवाल उठाया था ना,
मैं पहले एक चीज बोलना चाहता हूं, यदि पत्रकारिता का धर्म निर्वाह करते हो ना तो पहले टेलीविजन पर यह बोलना बंद कर दो कि यह मुसलमान, जरा इन जातियों का नाम भी जिक्र करना शुरू कर दो।
अभी इस पर सवाल उठाए थे, मेरा सर तुम्हारी जूती। क्या
जिस समय
क्या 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 क्या?
ना, ना मैं जूता चला, मुझ-, मुझे जूती और सर नहीं चाहिए, ये तुम्हारा अपने अपना है, तुम अपने पास रखो इसका, अपने जूता भी रखो और अपना सर भी रखो, और कभी-कभी होगा तो मार लेना अपने सर पे।
हाँ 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 हाँ, चलिए छोड़िए छोड़िए, सवाल का जवाब नहीं दे रहे।
मुझे मेरी बात कहने दो।
बस हवा निकल गई।